Hello friends, आप सभी के फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से कक्षा 10 के बच्चों के लिए गृह विज्ञान का मैं एक बहुत ही अच्छा मॉडल पेपर लेकर आ चुका हूं। अगर आप इस मॉडल पेपर को तैयार करके चले जाते हो तो बोर्ड के पेपर में आपका इससे बाहर नहीं आएगा। और ये जो मॉडल पेपर है अभी अभी लेटेस्ट यहाँ पे UP Board ने जारी किया है और इस मॉडल पेपर में यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे रखा गया है। और अगर आप इस मॉडल पेपर को अच्छे से तैयार कर लेते हो तो आपका बहुत ही अच्छे अंकों का यहाँ पे लाभ होने वाला है, ठीक है ना। तो वीडियो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से एंड तक देखना। उसके पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन भी प्रेस कर देना। देखिए फ्रेंड्स, इसके पहले हमने गृह विज्ञान पे एक और वीडियो बनाया था जिसको 10 से ग्यारह हज़ार बच्चों ने अभी तक देख लिया है, ठीक ना। तो उन सभी बच्चों के लिए मैं यहाँ पे वीडियो लाया हूँ। बहुत से बच्चे बोलते हैं कि सर एक बार और गृह विज्ञान का बहुत ही अच्छा वाला मॉडल पेपर मतलब कि उसका सोल्यूशन करवा दीजिए। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से इस गृह विज्ञान के पेपर का मैं यहाँ पे पूरा का पूरा यहाँ पे चीर हरण करने वाला हूँ और किस तरीके से पेपर में लिखना है ये भी बताऊँगा। तो वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब एक बार जरूर कर देना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, जो आपका पूर्णांक होता है गृह विज्ञान का 70 नंबर का होता है और टाइम आपका 3 घंटा 15 मिनट का मिलता है। 15 मिनट आपका टाइम यहाँ पे जो मिलता है पेपर पढ़ने का टाइम होता है। यहाँ पे कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं, सभी यहाँ पे पढ़ लेना। आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए बहुविकल्पी क्वेश्चन को हल करेंगे, उसके बाद लघुत्तरीय, अति लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन को हल करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखो, किस चेक में बाएं कोने पर समांतर रेखाएं खींच दी जाती है? वाहक चेक, क्रॉस चेक, यात्री चेक, उपहार चेक। तो देखो कौन सा चेक है जिसके बाईं कोने पर, बाईं मतलब इस वाले कोने पर, ठीक, बाईं कोने पर समांतर रेखाएं खींच दी जाती है। तो इसका राइट आंसर बनता है कौन सा, जानते हो? क्रॉस चेक, ठीक। क्रॉस चेक के बाएं कोने पर समांतर रेखाएं खींच दी जाती है, समझ गए। अब यहाँ पे देखो अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है कि 1 किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं। ये तो आपने बहुत ही अच्छे ढंग से प्रीवियस लेक्चर के माध्यम से पढ़े होंगे, चाहे छोटे क्लासों में पढ़े होंगे कि 1 किलोग्राम में कितना ग्राम होता है, 1000 ग्राम। कितना होता है? 1000 ग्राम, ठीक। अब चलिए अगला क्वेश्चन कि कौन सी सामग्री सिलाई किट में नहीं रखी जाती है? धागा, सुई, इंच टेप, सिलाई मशीन। अब देखो क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, क्या बोला जा रहा है कि कौन सी सामग्री सिलाई किट में नहीं रखी जाती है। तो धागा को हम लोग रखते हैं, सुई, सुइया को भी हम लोग रखते हैं, इंच टेप भी हम रख लेते हैं, लेकिन सिलाई मशीन को कैसे रखोगे भाई? तो इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर बनेगा कौन सा बन जाएगा? सिलाई मशीन। कौन सा बनेगा? सिलाई मशीन। चलिए अगला क्वेश्चन कि भोजन पकाने की विधि जिसमें समय की बचत होती है वह है।
उबालना, तलना, प्रेशर कुकर में पकाना, भूनना। तो आप सभी लोग जानते हैं जो प्रेशर कुकर हम यूज करते हैं, क्यों यूज करते हैं? ताकि हमारा खाना जल्दी पक जाए प्रेशर के माध्यम से, ठीक। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन जो कि सेकंड नंबर क्वेश्चन है, वृक्षारोपण क्यों आवश्यक है? स्वच्छ वायु के लिए, मिट्टी का कटाव रोकने के लिए, भूमिगत जल में जल स्तर में वृद्धि के लिए, इनमें से सभी के लिए। तो देखो मैं बता दूं, वृक्षारोपण जो होता है ये किस लिए आवश्यक होता है ये बता दूं। देखो सबसे पहले जो वृक्षारोपण होता है इसका मेन काम क्या होता है? आपको वायु अच्छा देना, प्रोवाइड करना, ठीक, फ्रेश एयर देना, ठीक ना। तो इसका राइट आंसर बन सकता है कौन सा? स्वच्छ वायु के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन जो कि बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है और इस बार के पेपर में ये पूछा जा सकता है कि विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। देखो एक बार डे को याद कर लेना, ठीक ना, दस पंद्रह डे याद कर लेना, आपके पेपर में पक्का आएंगे, ठीक ना, कि विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है आपका पाँच जून को, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन कि पीटीएस अथवा टीटी बैंक का इंजेक्शन, टीटी बैक का इंजेक्शन किस रोग से बचाव के लिए लगाया जाता है? डिप्थीरिया, डेंगू, तपेदिक, टिटनेस। तो मैं बता दूं टीटी बैक, टीटी बैक का इंजेक्शन लगता है आपका टिटनेस के लिए। किसके लिए लगता है? टिटनेस के लिए। चलिए संक्रमण रोगों के प्रसार का माध्यम है वायु, जल, संपर्क या इनमें से सभी। तो संक्रमण रोग जैसे इसका एग्जाम्पल क्या ले सकते हो? डेंगू। डेंगू तो आपका मच्छर से फैलता है, डेंगू नहीं होगा, ये होगा आपका टीबी हो गया, ठीक। और जैसे मान लीजिए कोरोना वायरस अभी जो लेटेस्ट चल रहा है, ठीक, या ओमिक्रोन, ये सब क्या है? संक्रमण रोग हैं। और ये सब क्या होते हैं? वायु से भी फैलते हैं, पानी अगर पी लोगे तो भी फैलेंगे और एक दूसरे के संपर्क में आओगे तो भी फैल जाएंगे, ठीक ना। तो इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ना। समझ में आ रहा है बात? समझ में आ रहा है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक ना। चलो अगला क्वेश्चन, श्वसन तंत्र के अंगों के नाम लिखिए। श्वसन तंत्र में कौन कौन से अंग आते हैं? नाक, मुंह, इस, ठीक ना, बना के एकदम बहुत ही अच्छे ढंग से लिखना, उसके बाद ही दो नंबर मिलेंगे। और रिंग कुशन का काम बताना है कि रिंग कुशन कब लगता है। शरीर में जल का क्या कार्य होता है, टेम्परेचर को कंट्रोल करना होता है, ठीक ना। इस तरीके का आपने यहाँ पे दो दो तीन लाइन में लिख दोगे, पच्चीस वर्ड में आपका दो नंबर मिल जाएगा आसानी से। और पारिवारिक बजट से आप क्या समझती है? देखो बालिकाओं से पूछा जा रहा है कि पारिवारिक बजट से आप क्या समझती हैं, तो पारिवारिक बजट ये होता है, मान लो आपको तीन हज़ार रुपया दिया गया, ठीक, और तीन हज़ार रुपया में आप अपना खर्चा चला ले रही हैं परिवार का, तो परिवार का खर्चा चलाने के लिए जिस बजट की ज़रूरत पड़ती है या जी जो भी हमारा बजट लगता है उस बजट को हम बोलते हैं पारिवारिक बजट। समझ रही बात कि नहीं? अब देखो अगला क्वेश्चन कि बच वायु के माध्यम से फैलने वाले दो रोग के नाम बताइए। वायु के माध्यम से मैंने बता दिया, अभी वायु में फैल रहे हैं ओमिक्रोन, कोरोना वायरस, ये सब इसके एग्जाम्पल बन जाएंगे। कि चार तरल आहारों के नाम लिखिए। चार तरल आहार, दूध, ठीक, पानी इस तरीके का आप लिख देना, दूध पानी हो गया, उसके बाद से आप चाय लिख देना, कॉफ़ी लिख देना, बहुत सारे हैं, ठीक ना, कोको कोला लिख देना, पेप्सी वगैरह कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक ना। अब बैंक पासबुक की क्या उपयोगिता है, सभी लोग जानते हैं, बिना बैंक पासबुक के आप पैसा नहीं निकाल सकते हैं। बैंक पासबुक ये उपयोगिता है कि ये एक मेरे आईडी पे काम करता है, ठीक ना। क्या करता है, एक आईडी पे, जैसे मान लो कि तुम आधार कार्ड निकलवाने जाओगे, चाहे आधार कार्ड अगर खुलवाने, खाता खुलवाने, आधार कार्ड अगर खुल खुलवाना है, चाहे, ठीक ना, आधार कार्ड का यहाँ पे आईडी बनाना है, चाहे किसी भी चीज़ का आईडी बनाना है, तो उसमें बैंक का पासबुक भी काम चल जाता है, ठीक ना। तो ये हमारी बैंक पासबुक की ये उपयोगिता है, एक हमारे आईडी के लिए काम करता है। अब कृत्रिम श्वसन क्रिया से क्या आशय है? कृत्रिम श्वसन क्रिया जो प्राकृतिक चीज़ से, प्राकृतिक तरीके से हम सांस नहीं लेते हैं, कृत्रिम तरीके से, जैसे ऑक्सीजन का सिलेंडर हो गया, इस तरीके से हम क्या करते हैं, सांस लेते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, कृत्रिम श्वसन प्रक्रिया। गर्म सेक के मुख्य रूप बताइए। गर्म सेक क्यों लेते हैं भाई? जैसे मान लो कि किसी चीज़ का, मान लो कि ये हो गया, जैसे किसी का लंगवा मार दिया, उसमें हम क्या करते हैं, गर्म सेक लेते हैं, ठीक ना। ठोस रासायनिक निसंक्रमणों के नाम बताइए, तो ये भी आसान क्वेश्चन है, कर लेना। उसके बाद देखो, पारिवारिक बजट के अवकलन अवलोकन के मुख्य रूप से कौन कौन सी सूचनाएं प्राप्त हो सकती है, सबसे आसान क्वेश्चन है, कर सकते हैं, या अगर आप ये नहीं आ रहे तो ये कर सकते हो। देखो सिंपल इंटरेस्ट का एक क्वेश्चन है कि छः परसेंट साधारण ब्याज वार्षिक दर से आठ सौ रुपये का चार वर्ष का ब्याज कितना होगा। तो सभी लोग जानते हैं ब्याज का सूत्र होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ, तो मूलधन गुणे का दर गुणे का समय बटे का सौ, दो जीरो से दो जीरो कटा दो बहन, आठ चौ देखो आठ छः का अड़तालीस, अड़तालीस में चार से गुणा कर लो, अड़तालीस में चार से गुणा करोगे तो चार बटे बत्तीस का दो, आ चार चौके सोलह आ तीन उन्नीस, एक सौ बानवे, एक सौ बानवे रुपया हो जाएगा, ठीक। घर के कूड़े करकट को हटाने व नष्ट करने के उपायों को स्पष्ट तरीके से लिखिए। तो घर, घर के कूड़े करकट जो होते हैं किस तरीके से हटा हटाए जा सकते हैं, हटाने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। नष्ट करने के लिए आग लगा दो और नहीं तो मिट्टी में दफना दो, लेकिन आग लगाने से थोड़ा सा प्रदूषण फैलेगा, मिट्टी में दफना देने से कोई प्रदूषण नहीं फैलता है, ठीक। अब चलो अगला क्वेश्चन कि भोजन पकाने की विधियों का नाम लिखिए, किन्हीं दो विधियों का वर्णन भी करिए। भोजन पकाने कौन कौन सी विधि होती है, भून के, पका के, या मतलब कि प्रेशर कुकर में कौन कौन सा आप इस्तेमाल करती हैं उसके बारे में लिख देना है, ठीक ना। हैजा रोग के लक्षण एवं बचाव के उपाय लिखिए, या आप ये भी कर सकते हैं कि आदर्श कुएं पर टिप्पणी लिखिए। आदर्श, किसी एक आदर्श कुआं पर, आदर्श कुएं का मतलब उसमें पॉल्यूशन एकदम जीरो परसेंट होना चाहिए, पानी एकदम फ्रेश होना चाहिए। इस पर आपको दस लाइन टिप्पणी लिख देना है, आपका चार नंबर मिल जाएगा। पाक क्रिया का वसा पर क्या प्रभाव होता है, इसको आप देख लेना। ध्वनि प्रदूषण से क्या समझती है या क्या आशय है। ध्वनि प्रदूषण का मतलब क्या होता है, जो चीज़ें हमारी साउंड से, बाजा से, हॉर्न से, गाड़ी के आवाज़ से, उत्पन्न होती है, प्रदूषण उत्पन्न होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, ध्वनि प्रदूषण। ठीक, अब देखो अगला क्वेश्चन, फ्राक को सुंदर व आकर्षक बनाने से बनाने के लिए आप क्या करेंगे, उसमें डिजाइन है, तरह तरह के मॉडल यूज करना है, ठीक ना, इस तरीके का। या लू लगने पर रोगी को क्या देना चाहिए, लू लगने पर रोगी को क्या क्या देना चाहिए उसके बारे में लिखना है। मिट जो आम होते हैं उसको आम पका कर के, के भी दिया जाता है। अब चलो निर्जलीकरण से क्या समझते हैं, इसके लक्षण लिखिए। एक गांव की जनसंख्या चार हज़ार है, इनमें से बीस परसेंट पुरुष और पच्चीस परसेंट स्त्रियां, शेष बच्चे हैं, तो बच्चों की संख्या बताना। चलो क्वेश्चन बता देता हूँ, ठीक ना। अब यहाँ पे देखो बीस परसेंट और अस्सी परसेंट कितना हो गया, पैंतालीस परसेंट, बचा कितना, पचपन परसेंट। तो इसका पचपन परसेंट निकाल दो, इसका पचपन बटे के सौ तो कितना हो जाएगा, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, और पचपन चौके कितना हो जाएगा, एक सौ दस दूना दो सौ बीस, तो दो सौ बीस यानी कि बाईस सौ, ठीक, बाईस सौ हो जाएगा। तो बच्चों की संख्या आपकी बाईस सौ निकल के आ जाएगी, ठीक। अब यहाँ पे देखो आठवां और दसवां क्वेश्चन, आठवां से लेकर के दसवां क्वेश्चन एकदम दीर्घ उत्तरीय है, इसको समझ लेते हैं कि प्राकृतिक एवं कृत्रिम शोषण से आप क्या समझते हैं। कृत्रिम शोषण की किसी एक विधि का वर्णन करिए। तो प्राकृतिक शोषण जो हम प्राकृतिक तरीके से सांस लेते हैं, कृत्रिम शोषण जो हम कृत्रिम तरीके से अपने तरीके से बना करके, जैसे ऑक्सीजन का सिलेंडर जो रोगी को नाक में लगाया जाता है वो वाला सिस्टम, वो क्या होता है, कृत्रिम शोषण होता है। और कृत्रिम शोषण का किस तरीके से यूज करते हैं उसके बारे में एक विधि लिखना है, लिख लेना है, ठीक। अगला क्वेश्चन, एक स्वस्थ व्यक्ति व रोगी के भोजन में क्या अंतर होता है, रोगी व्यक्ति को भोजन देते समय आप किन किन बातों को ध्यान में रखेंगी, ठीक, स्पष्ट तरीके से लिख लेना है। अगला क्वेश्चन कि पर्यावरण प्रदूषण के पर्यावरण प्रदूषण के कारणों को उल्लेख करिए, कौन कौन से कारण हैं, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ठीक, इस तरीके से कारण आप लिख देना। डाकघर द्वारा संचालित मुख्य योजनाओं को वर्णन करना है, ठीक, ये भी आसान क्वेश्चन है। कचरा प्रबंधन से क्या समझते हैं, कचरा प्रबंधन की आवश्यकता तथा प्रक्रिया का वर्णन करिए। देखो कहने का मतलब कि कचरा आप कैस किस तरीके के माध्यम से आप रोक सकते हैं उसके बारे में लिखना है, उसका क्या मतलब है और उसकी कौन कौन सी विधि आप अपना सकती हैं उसके बारे में लिखना है, ठीक ना, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।